All right guys, welcome back to the channel. So दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा 2006 ऑस्ट्रिया ग्रैंड प्रिक्स के बारे में। सो, अभी ग्रैंड प्रिक्स एक ऐसा इवेंट है जो लेट नाइनटीन नाइन्टीज़ से स्टार्ट हुआ था और अर्ली 2008-9 तक चला था। उसके बाद अभी ग्रैंड प्रिक्स इवेंट इतना फेमस नहीं है Bodybuilding में, लेकिन जो 2006 का जो ग्रैंड प्रिक्स का इवेंट था वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल था। इसलिए स्पेशल था क्योंकि रेनिंग चैम्पियन Jay Cutler उसमें थे, उसके बाद 8 time Mr Olympia champion Ronnie Coleman उसमें थे, फिर डेनिस जेम्स उसमें थे। सो टॉप एथलीट्स उसमें कम्पीट कर रहे थे। लेकिन इन सब टॉप एथलीट्स में भी एक ऐसे एथलीट थे जो हैंड्स डाउन अनक्राउंड चैंपियन थे 2006 के ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स के। सो, जैसा आपने टाइटल और थंबनेल में देखा ही होगा, तो मैं आज बात करने वाला हूँ markus ruhl के ऊपर। सो, इस वीडियो में आप क्लियरली देख सकते हैं कि markus ruhl की जो कंडीशनिंग है as compare to the rest of the athletes जो स्टेज पर खड़े हैं, कितनी ज़्यादा डोमिनेंट है। आप उनके चेस्ट में स्ट्रेशंस देखते हैं, लिटरली उनके चेस्ट में स्ट्रेशंस आ रहे हैं। लेकिन आप देखिए Jay Cutler को देख लीजिए, Ronnie Coleman को देख लीजिए। Ronnie Coleman और Jay Cutler यहाँ काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फ्लैट लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ऑफ लग रहे हैं। और उसी तरीके से आप देख सकते हैं markus ruhl को जो इतना डेंस और थिक पैकेज लेके आए थे। आप यहाँ साइड बाय साइड कंपेयर कर सकते हैं Jay Cutler और markus ruhl को। सो बैक से कंपेयर करते हैं, सो बैक शॉट में भी आप देख सकते हैं Jay Cutler काफ़ी ऑफ है और वहीं पे markus ruhl की बैक इतनी ज़्यादा वाइड है। markus ruhl ऑफकोर्स एक mass monster थे, उसी, उसी के लिए वो फेमस थे। लेकिन आप देख सकते हैं markus ruhl की बैक और Jay Cutler की बैक। यस, एक ऑफ द एज अच्छा है कि Jay Cutler रेनिंग चैंपियन थे तो उनको थोड़ा सा एक सॉफ्ट एज ज़रूर मिला था। लेकिन जो इस चैंपियनशिप की जो लास्ट एंड फाइनल रिजल्ट्स आए थे वो बहुत ही कंट्रोवर्शियल रिजल्ट्स थे। सो, इस कंटेस्ट को जीत लिया था ऑफकोर्स Jay Cutler ने जीत लिया था। सो फर्स्ट प्लेस पे आए थे Jay Cutler, सेकंड प्लेस पे आए थे Ronnie Coleman, थर्ड प्लेस पे आए थे markus ruhl, फोर्थ प्लेस पे आए थे डेनिस जेम्स और फिफ्थ प्लेस पे आए थे रॉनी रॉकवेल। सो इस चैंपियनशिप का इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा था क्योंकि ये एक प्रोफेशनल कंपटीशन था और जो भी टॉप 4 एथलीट्स इस कंपटीशन को जीत लेंगे वो ऑटोमेटिकली क्वालिफाई हो गए थे 2007 के Mr Olympia के लिए। सो, आप देख सकते हैं इसमें कि कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि इस कंपटीशन को markus ruhl को नहीं जीतना चाहिए था। आप हैंड्स डाउन देख सकते हैं कि markus ruhl और बाकी एथलीट्स के बीच में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। सो markus ruhl की मिड सेक्शन आप देखिए और बाकी एथलीट्स के मिड सेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं। Hands down day and night का फ़र्क है। Jay Cutler of course one of the favourites है मेरे, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑफ थे।
काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल डिसीजन था ये और इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं की गई थी क्योंकि ग्रैंड प्रिक्स इतना ज़्यादा एक बड़ा कोई कंपटीशन नहीं था as compare to Mister Olympia, लेकिन एज अ क्वालिफाइंग इवेंट ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। सो, कुछ फोटोज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे markus ruhl की फोटो है, आप देख सकते हैं क्लियरली उनके चेस्ट में स्ट्रिएशन है, यानी कि उनकी अपर चेस्ट और लोअर चेस्ट के अंडर आप देख सकते हैं गैप गिर रही है। सो, किस लेवल की कंडीशनिंग लेके आए थे markus ruhl, आप अंदाजा लगा के देखिए इस कंपटीशन में। markus ruhl का फाइनल जो कंपटीशन था वो था 2009 का Mr Olympia, लेकिन तभी तक उन्होंने अपनी एक अच्छी कंडीशनिंग होल्ड करके रखी थी। आज ऐसी कंडीशनिंग आपको किसी भी एथलीट में दिखाई नहीं देगी। नेक्स्ट फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ Jay cutler की, जिन्होंने इस कंपटीशन को जीत लिया था। टेन थाउजेंड डॉलर्स का प्राइज मनी था ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स 2006 का, जो मुझे लगता है कि ठीक ठाक था एज अ क्वालिफाइंग इवेंट की तरह आप देखें इसको तो वो ठीक लग रहा है मुझे। टेन थाउजेंड डॉलर्स कोई कम मामूली रकम नहीं होती एज अ क्वालिफाइंग इवेंट, ठीक है। लेकिन आप भी शायद मेरी बातों से एग्री करेंगे कि as compare to Jay Cutler और Ronnie Coleman, जो अभी मैं आपको फोटो दिखा रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा ऑफ लग रहे थे as compare to Markus Rühl. So Markus Rühl एक german gaint थे, काफ़ी ज़्यादा फैन फॉलोइंग थी। सो, काफ़ी लोग डिसअपॉइंटेड भी थे इस डिसीजन से कि markus ruhl को इस कंपटीशन में थर्ड प्लेस कैसे मिल सकती है as compare to Jay Cutler and Ronnie Coleman. So आप लोगों के क्या सजेशन है, आप लोग क्या सोचते हैं इस वीडियो के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। क्या लगता है आपको कि markus ruhl की प्लेसिंग एक्चुअली इस इवेंट में क्या होनी चाहिए थी? क्या वो डिजर्व कर रहे थे फर्स्ट प्लेसिंग या फिर वो डिजर्व करते हैं थर्ड प्लेस या fourth place? So comment section में मुझे ज़रूर बताना गाइज। ये था वीडियो 2006 ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स और markus ruhl को लेके, जब markus ruhl ने actually on stage reigning champion Jay Cutler और eight time Mister Olympia champion Ronnie Coleman को बीट कर दिया था, ऐसा मुझे लगता है। आप लोगों के व्यूज़ और सजेशंस मुझे ज़रूर जानने पसंद करूंगा मैं, सो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। Thank you for watching the video guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को subscribe कर देना। So again once again thank you for watching the video. I am Harshal Mudiraj, peace out.